अब्दुल करीम खान संगीत जगा स्वर्गी अब्दुल करीम खान का बहुत रिड़ी है उन्होंने कई चोटी के कलाकारों का निर्माड किया हीरा बाई, बढ़ो देकर, सरुस्ती राने, रोशन नारा, बेगम, सुरेश बाबु, माने, पंडित राम भाव, कुंद गोलकर, सवाई का अंधर्व, बहरे बुगा, आदी, कला विग्यों के निर्माड कसरे अब्दुल करीम खान को है उन्होंने ही ठुमरी को सरल और लोकप्रिय बना दिया, उन्हें ख्याल ठुमरी भजन तथा, मराठी भाव, गीतों पर सम्मान अधिकार था उन्हें के सत प्रयत्रों से अब हम करीब करीब सभी आएक ठुमरी गाना पसंद करने लगे हैं कभी कभी तो ऐसा देखा गया है कि स्वयम जन्ता की ओर से ठुमरी की फरमाईश हो जाती है खांस आप सहारन पुड़िले के किराना नामा गाउं के रहने वाले थे आपके पीता काले खां तथा चाचा अब्दुल खां स्वयम अच्छे संगित अग्ये थे जिनसे आपको संगीत की सिक्षा मिली आपकी सिक्षा बच्पन से ही सुरू हो गई थी और बालक करीम खां का गायन लोगों को आशेर जखित कर देता था बहुत छोटी सी उम्रें से आप संगीत के जलसों में अपना कारकरम देने लगे थे थोड़े बड़े होते ही आपको बड़वदा दरबार में राजगायक निक्त कर लिया गया केवल तीन वर्सों तक बड़वदा नरेश की सेवा में रहने के बाद कुछ दिनों तक वंबही में रहे और तत्पस्चात मीरच चले गए खाँ सहब सुम एक उच्च कोटी के गयाग हो चुके थे किन्तु उनकी हारदी के विलासा अच्छे संगित अग्या और सुरोता उत्पन करने की थी इसलिए उन्होंने एक संगित विद्याले की अस्थापना 1913 के लगभग पूर्णा में की उसका नाम आरे संगित विद्याले रखा कुछ दिनों के बाद आपने बंबई में इस विद्याले की शाखा खूली और कुछ और सुम बंबई में रहने लगे लगभग तीन वर्षों के बाद कुछ कारण वर्ष आपको विद्याले बंद कर देना पड़ा और फल सो रुप बंबई छोड़ कर मीरज में रहने लगे एक बार एक संगीत कारगरम के सिल्सले में आपको मीरज से मद्राज जाना पड़ा वहाँ पर आपका कारगरम बड़ा सफल रहा वाँ से दूसरे संगीत कारगरम के सिलसिले में पॉंडी चेरी जाना पड़ा रास्ते में ही आपकी तबियत खराब हो गई यात्रा स्थगित कर देनी पड़ी और सिंग पोयम कालम स्टेशन पर 11 बजए रात्री में उतर जाना पड़ा समय के साथ सा तबियत भी खराब होती गई उन्हें भी अपने दीन करीब जान पड़े लगे थे विस्तर पर नमाज बड़ा और दरबारी कहणा के सोरों में खुदा की इबादत करने लगे इसी प्रकार गाते गाते उसी विस्तर पर 27 अक्टूबर सन 1917 को अंतिम सांस ली वहाँ से उनका सव मीरज लाया गया जहां उन्हें दफना दिया गया खाज अब एक हरे बदन के वेक्ती थे स्वभाव से बहुत ही शांत और दिदू भासी थे जैसा उनका गायन मधूरता वैसी ही उनकी बोल चाल ठूमरी गाने में तो बड़े प्रवीड थे ही ठूमरी के कुछ रिकार्ड जो अक्षरी काकासवारी से प्रसारित होते हैं बड़े मधूर और अकर्शक लगते हैं मत जई हो राधे जमना के तीरे पिय बिन नहीं आवत चैन उनकी गाय हुई ठूमरिय बहुत प्रसीत हैं तार सब तक में उनकी आवाज में बड़ी सरलता से तथा स्वभाविक ढंग से जाती थी बंद गले का कोट और साफा ही उनका पहिनावा था उनकी हाथ में सादा एक छड़ी रहती थी यद भी कि अब आप नहीं रहे किन्तु संगीत जगत आपको कभी भूला नहीं सकता